पांच प्रोजेक्ट हैं जिनका शिलान्यास किया गया है, दो प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिनका उद्घाटन किया गया है। ऐसे तिरपन करोड़ रुपए की सात योजनाएं ये पानीपत जिले की जनता को समर्पित की है। इसके लिए बहुत बहुत बधाई। पहले तो सोनीपत नहरी विभाग के अंतर्गत आने वाली जो रेलवे ट्रैक के साथ गुजर रही ड्रेन नंबर छह, उसमें तीन किलोमीटर की लंबाई का रास्ता यह पक्का किया जाएगा। सवा दो करोड़ रुपए इसका खर्चा आएगा। किवाना से मनाना तक की टूटी सड़क, इसका निर्माण ये किया जाएगा। एक बड़ा काम है समालखा मंडी से बिहोली, बापोली, सनौली, इस सड़क को फोर लेन बनाया जाएगा। इसके ऊपर बीस करोड़ रुपया खर्च आएगा। गांव नामुंडा पंचायती जमीन पर पार्क व्यायामशाला ये बनाई जाएगी। गढ़ी छाजू से सोर मालपुर ये सड़क चौड़ी की जाएगी, इसकी मरम्मत भी की जाएगी। गढ़ी छाजू से मतनौली इस सड़क को भी मरम्मत और चौड़ा किया जाएगा। इसी प्रकार जीटी रोड से मछरौली तक, मछरौली जीटी रोड मछरौली से रेलवे फाटक तक इस सड़क को बनाया जाएगा। जीटी रोड झटीपुर से रेलवे फाटक तक इसको भी पक्का किया जाएगा।
करस से लेकर जुरासी तक है जी एक रोड।
गढ़ गढ़ी छाजू से भापरा रोड तक इसको भी पक्का किया जाएगा।
चौड़ा।
जुरासी वाया करहंस इस सड़क को चौड़ा और पक्का करने का काम ये सब किया जाएगा। सरकारी अस्पताल में मॉर्चरी हाउस ये बनाया जाएगा। जुरासी गांव जिस स्टेडियम की जगह पर आज हम बैठे हैं, इस स्टेडियम की हालत भी अच्छी नहीं है, इसकी मुरम्मत का काम भी कराया जाएगा। समालखा वार्ड नंबर छः, शहीद के कोई एक शहीद का नाम बताया मुझे, उस शहीद के नाम से वहाँ लाइब्रेरी ये बनवाई जाएगी। समालखा शहर की सीमा, अभी बहुत कॉलोनियाँ ऐसी हैं जो समालखा शहर के बाहर हैं, उन सब कॉलोनियों को शहर के अंदर जोड़कर और समालखा शहर की सीमा ये बढ़ाई जाएगी। मित्रों, ये काम तो ऐसे हैं जो हमारे विधायक ने या बाकी लोगों ने अपने मांग पत्र में लिख करके दिए हैं। कुछ बातें और हमने घोषणा की हरियाणा में कि खेतों के रास्ते जो तीन क्रम के और चार क्रम के हैं, जिस पर डिपार्टमेंट सड़क नहीं बनवाता, उसमें सब रास्तों पर खड़ंजे के रास्ते पक्के किए जाएंगे और 25 किलोमीटर के रास्ते इसी साल में हो जाएंगे। आगे हर साल 100-100 किलोमीटर के रास्ते जो प्राथमिकता के तौर पर आप लोग बताएंगे वो सब पूरे करेंगे। ऐसे ही गरीब लोगों को कई जगह पर शिकायत है बीपीएल कार्ड की। हमने योजना बना करके ये भी नई घोषणा आज मैं यहाँ से कर रहा हूँ कि जो गरीब लोग हैं उनमें कुछ बीपीएल के हैं, कुछ गरीब नहीं है लेकिन थोड़ा अच्छी स्थिति में फिर भी उनके राशन कार्ड नहीं बने, जिसको ओपीएच कहते हैं, अदर प्रायोरिटी हाउसेज, ऐसे तीन तरह की कैटेगरी हैं। इन तीन तरह की कैटेगरी के जिनके राशन कार्ड नहीं हैं वो सब ऑनलाइन हमने खोल दिया है कंप्यूटर के माध्यम से। अपने यहाँ किसी भी जगह जाएं या एडीसी ऑफिस में जाकर के अपना फार्म लेकर के ऑनलाइन फार्म भर सकते हैं। एक महीने के लिए हमने वो फार्म खोल दिए हैं ताकि एक महीने के बाद सर्वे करा करके उनके सबके कार्ड बीपीएल है, एपीएल है, ओपीएच है, इनके सबके कार्ड बनवाए जाएंगे ताकि जिनको सुविधा नहीं मिलती है उनको वो सुविधा मिल सके। पानीपत ये नगर, पानीपत जिला, ये एक प्रकार से बहुत 300 साल पहले एक संघर्ष वाला जिला रहा है। पानीपत की तीन लड़ाइयाँ हमने सुनी होंगी, यहाँ लड़ी गई। तो पानीपत की तीनों लड़ाइयों में दो लड़ाइयों में हम जीते। एक लड़ाई ऐसी महाराष्ट्र से मराठा लोग यहाँ आए, उनकी लाखों की सैनिक सेना, वो भी हरियाणा और मराठा मिल करके मुगलों के साथ, पठानों के साथ हमने लड़ाई लड़ी, भले वो जीत तो नहीं पाए, लेकिन उस शहीदों को याद करने के लिए आज भी हमारा काला में एक छोटा स्मारक है। लेकिन हम उसको और ज़रा नई पीढ़ी के लिए प्रेरणा का एक स्रोत बनाना चाहते हैं, तो उस जगह पर 10 एकड़ जमीन के ऊपर एक ऐतिहासिक स्थल होने के नाते भारत के नायकों योद्धाओं को वीरता का प्रतीक इस भूमि पर एक भव्य विस्तारीकरण उस स्मारक का किया जाएगा। इस पर भी महाराष्ट्र सरकार के साथ मिलकर के हम उसको कर रहे हैं। ऐसे ही पानीपत के युद्धों का एक भव्य स्मारक और सभागार, ऑडिटोरियम, ये डिजिटल संग्रहालय, एक अमर ज्वाला, open air theatre, virtual reality, काल्पनिक वास्तविकता जो है उस पर आधारित लाइट एंड साउंड शो का ये एक जीटी रोड के ऊपर ही चार एकड़ के अंदर निर्माण किया जाएगा। ऐसे ही प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल तथा भारत के नायकों योद्धाओं की वीरता का प्रतीक वो मैंने बता दिया। दूसरा, पानीपत के दूसरे युद्ध के नायक सम्राट हेमचंद्र विक्रमादित्य, इनका स्मृति स्थल है सौदापुर गांव में। सौदापुर के उसमें भव्य स्मारक ये भी एक वहां पर बनाया जाएगा। गुरुद्वारा श्री हरगोविंद जी समालखा, वहां एक यात्री निवास बनने के लिए उन्होंने सहायता मांगी है, तो 11 लाख रुपए की सहायता उसके लिए मंजूर की जाती है। श्री गुरु रविदास जी समाज के लिए उनका जो कल्याण सभा है, उन्होंने छात्रावास के लिए सहायता मांगी है, 11 लाख रुपया उनके लिए भी मंजूर किया जाता है। पंजाबी रामलीला समालखा, उन्होंने भी अपने भवन निर्माण के लिए अनुदान की बात की है तो 11 लाख रुपया उनको भी दिया जाता है। मित्रों, जितने भी विषय आपके सामने बताए गए वो सब मैंने किए हैं, कुछ अगर रह गए होंगे उनको भी उनकी फिजिबिलिटी की रिपोर्ट ये ले ली जाएगी और जो जो काम आपने बताया सब होंगे, कोई भी काम रुकेगा नहीं। हमारे पास पैसे की कोई कमी नहीं है, बजट की कमी नहीं है, केवल आपका साथ चाहिए, सहयोग चाहिए। आपके साथ और सहयोग से हमको भ्रष्टाचार को रोकना है, भ्रष्टाचार जीरो करना है। जीरो भ्रष्टाचार के होने से जो काम आज एक रुपए में होता है वो अस्सी पैसे में हो जाएगा, साठ पैसे में हो जाएगा, क्योंकि जो मात्रा भ्रष्टाचार में जाती है वो अगर बचती है तो उससे और ज़्यादा काम कराए जा सकते हैं। जो चार साल के अंदर हमने इस परंपरा को लागू किया है, आगे भी इसको चालू रखना है। कहते हैं भूल चूक लेनी देनी, कोई बात रह गई हो, रविंद्र जी के, हमारे विधायक जी के मन में चल रही हो, बाद में बताना हो, इसकी बजाय अभी जो ग्रामीण क्षेत्र है, हम ग्रामीण क्षेत्र के लिए 10 करोड़ रुपया और समालखा शहर के लिए 5 करोड़ रुपया, 15 करोड़ रुपया अलग से विधायक के डिस्पोजल पर काम कोई बच्चे हो तो वो भी पूरा करा लें। इतनी सारे विषय करते हुए मैं समझता हूं कि आपकी बातें सारी मैंने मान ली हैं। एक ही आपसे निवेदन करते हुए कि अब आपका साथ मिलेगा तो आगे मिल करके बढ़ेंगे। सबका साथ सबका विकास, हरियाणा एक हरियाणवी एक, इस भावना से चलेंगे तो हम सब मिलकर के आगे बढ़ने के लिए हरियाणा का गौरव बढ़ाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय। हरियाणा में दो दिन पहले ही जींद विधानसभा का बाई इलेक्शन, उसमें जो चुनाव हुआ, बहुत टकटकी लगी हुई थी सब लोगों की, न केवल हरियाणा के लोगों की बल्कि पूरे देश के लोगों की, कि भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ किधर जा रहा है। केवल एक विधानसभा के लिए नहीं लगी हुई थी, वो लगी हुई इसलिए थी कि आगे आने वाले दो महीने के बाद सारे देश में लोकसभा का चुनाव हो रहा है। जिन चुनाव को सब पार्टियों ने एक हाई प्रोफाइल चुनाव लड़ा बना दिया। कांग्रेस पार्टी ने तो अपना एक धुरंधर राष्ट्रीय स्तर का नेता उसको वहां खड़ा कर दिया। देश का एक पहला उदाहरण कि विधानसभा का बाई इलेक्शन और विधानसभा का ही मेंबर वो दूसरी विधानसभा के चुनाव में लड़ करके उसमें जीतना चाहता है। वही विधानसभा, उसी विधानसभा में पहले से वो जीता हुआ है, फिर आकर के विधानसभा का चुनाव लड़ रहा है। इनके बाद जींद में दूसरा आदमी खड़ा करने लायक मिला ही नहीं।